लोकसभा चुनावों को लेकर Bihar में सरगर्मियां तेज हो गई हैं। इसी बीच चुनावों को लेकर हमारे बिहार रेजिडेंट एडिटर श्रीकांत प्रत्युष ने Bihar के पूर्व सीएम Jitan Ram Manjhi से बातचीत की। क्या कुछ कहना था, सुनिए।
जी, मेरे साथ अभी हैं हम पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Jitan Ram Manjhi जी, महागठबंधन के सबसे महत्वपूर्ण घटक दल के नेता हैं। आइए इनसे बात करते हैं कि कहाँ पेच फंसा है जिसकी वजह से फैसला नहीं हो पा रहा है। मांझी जी, कहा जा रहा है कि कांग्रेस ने ऐसा पेच फंसा दिया है कि फैसला नहीं हो पा रहा है।
वैसी कोई बात है नहीं। बात यही है कि जैसे आप जान रहे हैं कि राजग यानी एनडीए ने फैसला करने का नाम आज चार महीना से बोल रहा है। हम फैसला कर लिया कर लिया, फिर नंबर जोड़ा दिया कि फलना इतना इतना लोग लड़ेंगे, लेकिन कौन क्षेत्र से कौन पार्टी लड़ेगी इसका खुलासा तो आज तक नहीं किए हैं। और हम शुरू से आपको कह रहे हैं अंत की बात जो कि कोई नहीं बोलता है कि जैसे एक अखाड़ा में पहलवान उतरता है तो वो देह चमकाता है, उसके बाद लोग उसी को देख करके दूसरा जवान उसका जोड़ा लगाता है। ये हम लोग देहात के हैं इसीलिए कह रहे हैं। वही चीज़ यहाँ भी है। हम लोग देख लेंगे कि कौन पार्टी के लोग कौन कंस्टिट्यूंसी से लड़ रहे हैं, जहाँ हम घटक दलों में कौन फाइट दे सकता है, क्योंकि हमको उनको हराना है। इस सिलसिले में हम लोग अभी वॉच कर रहे हैं। रही बात, बैठकों का दौर जारी है। आप सुने होंगे कि चार दिन पहले, तीन दिन पहले हम राबड़ी देवी से जाके मिले थे, वहाँ पर तेजस्वी भी थे। आज भी आपने देखा कि कल उपेंद्र कुशवाहा जी और सहनी जी भी गए थे, राबड़ी जी से मिले थे। और अब बारी है कांग्रेस के लोग भी मिलेंगे, तो ये तीनों से अलग-अलग मिल करके चर्चाएं होगी, उसके बाद फिर हम ये लोग एक बार मिल करके फाइनल करेंगे।
तो आपने देख लिया, Jitan Ram Manjhi का कहना है कि उनकी पार्टी के साथ सम्मानजनक समझौता होना चाहिए और सम्मानजनक समझौता से मतलब ये है कि उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी से एक सीट ज़्यादा मिलनी चाहिए। एक सीट देने की बात होगी तो बिना सीट, बिना सीट के ये महागठबंधन का साथ देंगे, लेकिन चुनाव नहीं लड़ेंगे। यानी किसी भी कीमत पर सम्मान के साथ समझौता Jitan Ram Manjhi नहीं करने वाले हैं। श्रीकांत प्रत्युष, Jantantra Tv, पटना।